भाई टेस्ला ने आखिरकार इंडिया में कंपनी इंकॉर्पोरेट कर ली है बेंगलोर में, पर यह कहा जा रहा है कि टेस्ला का जो पहला मॉडल होगा इंडिया में वो टेस्ला का मॉडल थ्री होगा, जिसकी कॉस्ट अराउंड पचपन से साठ लाख के अराउंड होगी। पर क्या आप सोचते हैं कि इतनी कॉस्ट में टेस्ला इंडिया में सस्टेन कर पाएगा? क्योंकि ऑलरेडी मार्केट प्लेयर्स है इंडिया में, Hero MotoCorp, Tata Motors, Hyundai, Mahindra, ये ऑलरेडी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में डील कर रहे हैं। और इनकी अगर प्राइस रेंज की मैं बात करूं इलेक्ट्रिक कार्स में दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख इसके अराउंड इनके प्राइसेस हैं ऑलरेडी। अब कोई भी बंदा अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल बाय करेगा तो यहाँ पर माइंडसेट उसका क्या होगा, सबसे पहला कि अगर मैंने इलेक्ट्रिक व्हीकल बाय करा है तो ये मेरे लिए एक स्टेटस सिंबल है, क्योंकि जब इंडिया में कार्स का इतना चलन नहीं था तो कोई भी एक कार परचेस कर लेता था, या फ़ोन का चलन नहीं था, जब नए नए फ़ोन्स मार्केट में आए थे तो जिसने मोबाइल परचेस करा होता था उसके लिए एक स्टेटस सिंबल बन जाता था। उसी तरह अगर आज, क्योंकि अमर्जिंग एनवायरनमेंट है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का, इलेक्ट्रिक कार जो भी बंदा परचेस करेगा उसके लिए एक स्टेटस सिंबल ये कहा जा सकता है कि हाँ भाई मेरे पास इलेक्ट्रिक कार है। तो कोई भी बंदा अफोर्ड तभी कर पाएगा जब उसकी प्राइस रेंज में होगी। पचास से साठ लाख की अगर कार बेचेगा टेस्ला इंडिया में तो वो अपर लिमिट के ऊपर आ जाएगी, मतलब अपर क्लास के जो पीपल हैं वो परचेज उसको कर पाएंगे, मिडिल क्लास के लिए वो फिजिबल नहीं है। तो यहाँ पर टेस्ला ऑब्वियस सी बात है आगे जाकर क्या करेगा, वो इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करेगा। अभी जो टेस्ला की अप्रोच यहाँ पर बताई जा रही है कि वो इंडिया में बिल्ट इन कार जो वो अमेरिका से इंपोर्ट करके सीधा सेल करेगा। वैसे भी इंडिया में कार इंपोर्ट करने के ऊपर साठ परसेंट की इंपोर्ट ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी वहाँ पर देनी पड़ती है। तो वहाँ पर अगर थर्टी एट थाउजेंड डॉलर का बेस प्राइस है अमेरिका में जो मॉडल थ्री है टेस्ला का, उसके ऊपर सिक्सटी परसेंट आप इंपोर्ट ड्यूटी जोड़ दो तो साठ परसेंट तो कॉस्ट उसकी वैसे इंक्रीज हो गई, तो इसलिए वो पचपन साठ लाख की पड़ेगी इंडियन बायर्स को। वहीं अगर टेस्ला उसको कंपोनेंट्स में लेकर के आए इंडिया में और असेंबल कर दे इंडिया में, तो जो स्पेयर पार्ट्स वो लेकर आएगा इंडिया में उसके ऊपर पंद्रह परसेंट की इंपोर्ट ड्यूटी है, तो वो प्राइस जाकर अराउंड उसमें तीस से चालीस परसेंट का फर्क पड़ जाएगा, क्योंकि जी एस टी का भी फर्क पड़ेगा वहाँ पर। तो अगर टेस्ला इंडिया में असेंबली करता है कार्स की, बाहर से प्रोडक्ट, बाहर से स्पेयर पार्ट्स लाकर उसकी असेंबली करता है और फिर इंडिया में वो बेचता है, तो उसकी कॉस्ट अराउंड बीस से पच्चीस लाख रुपए की आएगी। पर ऑब्वियसली अगर टेस्ला इंडिया में कम्पीट करना चाहता है, ऑब्वियसली वो अगर इंडिया में आया है तो टक्कर तो देगा इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को, तो वो आगे जाकर मैन्युफैक्चर पक्का करेगा इंडियन इंडिया में इलेक्ट्रिक कार्स। और सबसे बड़ा बेनिफिट टेस्ला को ये है कि वो सोलर पैनल में भी डील करते हैं, वो सोलर पैनल भी मैन्युफैक्चर करते हैं। तो इलेक्ट्रिक कार्स के लिए तो इलेक्ट्रिसिटी एक सबसे मेजर चीज़ है, तो वो अपने कार्स में एक नया मॉडल भी लेकर आ सकता है कि सोलर पैनल को वो इनबिल्ट कर दे कार्स में, ताकि वो जो भी सन एनर्जी है उसको कंजर्व करके उससे बैटरी चार्ज हो जाएंगी। तो ये एक प्लस पॉइंट है टेस्ला के लिए।
अब देखने वाली बात है कि कैसे मार्केट में टक्कर देता है टेस्ला, क्योंकि इंडियन मैन्युफैक्चरर्स भी है जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ऑलरेडी डील कर रहे हैं। जहाँ तक कि इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है वो अभी तक बिल्ड नहीं हुआ है, पर यहाँ पर गवर्नमेंट्स के प्लान्स हैं। पाँच हज़ार करोड़ का बजट उन्होंने रखा हुआ है इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने के लिए। साथ ही साथ इंडिया में काफ़ी कंपनीज भी है जो इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने में गवर्नमेंट का सहयोग देगी। और अगर इंडिया में डिमांड बूस्ट होगी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, इलेक्ट्रिक कार्स की, गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे इंसेंटिव तो पहले ही दिए हैं, जैसे कि जी एस टी पाँच परसेंट है, वहाँ पर रोड टैक्स कुछ भी नहीं है, इनकम टैक्स में भी कुछ बेनिफिट दिए हैं गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिक कार्स परचेज करने के लिए। पर अगर गवर्नमेंट थोड़े और बेनिफिट देगी तो डिमांड को बूस्ट किया जा सकता है। अभी बजट भी आने वाला है, तो देखते हैं कि बजट में भी क्या फाइनेंस मिनिस्टर कुछ इलेक्ट्रिक व्हीकल के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में कुछ कहते हैं या नहीं कहती हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो बिल्ड होगा, अगर डिमांड होगी मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, इलेक्ट्रिक कार्स की, तो government side by side infrastructure build करेगी, उसमें कोई शक की बात नहीं है। देखना ही है कि टेस्ला किस तरह से यहाँ पर इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को टक्कर देता है। तो there is a lot of competition in the market. Let's see how the Tesla will compete. And ये इंडियन इकोनॉमी के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि अभी मार्केट स्टार्ट होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इंडिया में, इमर्जिंग इंडस्ट्री इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, तो सब प्लेयर्स जब आपस में एक दूसरे को कम्पीट करने में लगेंगे तो ये इंडियन इकोनॉमी के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा, इकोनॉमी में काफ़ी फ़ायदा होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि सारे प्लेयर्स जो है मार्केट में, इंडियन कार मैन्युफैक्चरर्स हैं, टेस्ला है, वो अपना मार्केट शेयर गेन करने की कोशिश करेंगे। तो जब सब एक दूसरे को मार्केट में टक्कर देंगे मार्केट शेयर गेन करने के लिए, तो जाहिर सी बात है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो होगा ही होगा।